निम्बोली, बताना क्या लिखा है खत में? छोटे साहब लिखते हैं कि वो तुझसे इस कदर प्यार कर बैठे हैं कि वो अपने शहर वाली नौकरी छोड़कर अब पूरी तरह यहीं बसने को तैयार हो गए, ताकि तू उन्हें रोज दिख सके। आगे लिखते हैं।
खुशी, प्यार का मतलब पाना खोना क्या होता है मैं नहीं जानता। मैं बस प्यार को महसूस करना जानता हूँ। रात को सोने से पहले चांद को निहारना क्या होता है मैं नहीं जानता था। करवट लेते हुए किसी का चेहरा याद कर खुद के चेहरे पर हंसी का आना क्या होता था मैं नहीं जानता हूँ। हाथ में रोटी का कौर उठाते हुए किसी और की भूख का ख्याल आना क्या होता था मैं नहीं जानता हूँ। खुशी, मुझे आजकल बिना वजह गाने सुनाई देने लगे हैं। एक मीठी धुन मेरे साथ साथ चलने लगी है और मैं चाहता हूँ कि ये सब तुम भी महसूस करो। मैं तुम पर दबाव नहीं डाल रहा, मगर मुझे एक मौका जरूर देकर देखो। खुशी की जिंदगी में खुशी के नाम का मतलब मैं कभी उल्टा नहीं होने दूंगा। क्या एक मौका दोगी मुझे?
ये सब पढ़कर निम्बोली के होश उड़ गए थे और खुशी भी सुन पड़ गई थी। ये क्या कर दिया खुशी तूने? ये आखिर क्या कर दिया? तेरा मजाक उनको कैसे कैसे ख्वाब दिखा रहा है। पागल, वो कभी करवट बजा रहे हैं तो कभी चांद खा रहे हैं, गोल रोटी देख रहे हैं, भूख सुन रहे हैं, गाने खा रहे हैं। क्या कर दिया? उनको छोड़, देख तूने मेरी क्या हालत कर दी है। मुझे खुद समझ नहीं आ रहा क्या बोल रही हूं मैं। खुशी अपनी सुध-बुध खोए जाकर बेंच पर बैठ जाती है। तू कसम खा मेरी, नहीं तू अभी कसम खा के तू मालिक को जाकर अभी सच बता देगी। खुशी निम्बोली के सर पर हाथ रखती है। मैं कसम खाती हूँ कि नहीं, मैं नहीं बताऊंगी। नहीं निम्बोली नहीं, जो प्यार मुझे मिल रहा है मैं क्यों ना लूं, मैं क्यों त्याग करूं? वो लड़का अगर मुझे प्यार करता है तो मैं चाहूंगी कि और प्यार करे। ये आखिर कौन सी किताब में लिखा है कि प्यार में त्याग ही करो? अरे नहीं करना बाबा मुझे त्याग। और क्यों करूं, किसके लिए? मेरे लिए किसी ने कुछ किया था क्या कभी? इस सोने के महल में आकर मैं कैद तो हो गई, मगर केवल पायदान बनकर, जिस पर आता जाता कोई भी अपना महंगा जूता घिसकर चला जाता। आज जब कोई इस पायदान को उठाकर अपने सिर का ताज बनाना चाह रहा है तो मैं क्यों त्याग करूं? नहीं निम्बोली नहीं, मैं सागर को सच नहीं बताऊंगी तब तक जब तक मेरे हिस्से का प्यार मुझे ना मिल जाए। तब तक मैं ही ठाकुर साहब की बेटी हूँ और तू भी अपना मुंह बंद रखेगी। खुशी की आंखों में प्यार की भूख अलग ही दिख रही थी और खुशी वहां से जाने लगती है। निम्बोली बस उसे टुकर टुकर देख रही थी। खुशी तू क्या करना चाह रही है सखी, तुझे भी नहीं पता। अंगारे को हाथ में लेकर तू पेट्रोल के आगे नाच रही है। अब खुद तो जलेगी जलेगी, आजू बाजू वालों को भी भस्म करके ही मानेगी। ए माँ, कौन सी घड़ी में दोस्ती करी थी इस आफतखोर से। और खुशी बाहर जाती है तो उसके पास एक भिखारी बच्ची भीख मांगने आती है। चीची भूख लगी है, कुछ दे दो ना। खुशी उसकी मासूम आंखें देखती है और उसे कुछ याद आ जाता है। वह उसका सर सहलाती है। क्या खाएगी लाडो? ये सुनकर बच्ची जोरों से रोने लग जाती है और खुशी का हाथ थामकर वहां लगी रेडियो के पास ले जाती है। चार दिन से कुछ नहीं खाया जीजी, खिला दो ना।
निम्बोली आकर उसे फटकारती है। तू भी किनके चक्रों में आ रही है? इनका रोज का काम है। रोज मंगतों की तरह मांगने आ जाते हैं। मेम जी, जान फुजकर को नहीं मांगती। रोज भूख लगती है तो मांगती हूँ। थोड़ा सा खिला दो ना। रहने दे निम्बोली, मत भगा इसको। सोच, तू भूखी हो और तुझे एक टुकड़ा भी नसीब ना हो। ये भूख मैंने जी है। ले ले लाडो, जो खाना है खा ले।